Hello everyone, welcome to Testbook super coaching. Testbook super coaching पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है सुनील बिश्नोई और आप लोगों के लिए लेके हाजिर हूँ आज की बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ही वैल्यूबल सी क्लास। ये हमारी General Awareness की बहुत इंपॉर्टेंट सी क्लास है जिसके अंदर आप लोगों को बहुत ही इंपॉर्टेंट तरीके से छोटी छोटी बारीकियाँ जो है वो सीखने को मिलेगी। अच्छा, सेशन को आगे बढ़ाऊँ या सेशन को आपको सिखाऊँ उससे पहले मैं कह देना ज़रूर चाहता हूँ कि अगर आप लोग पहली बार Testbook super coaching platform पर आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पास में बेल आइकन है उसे भी प्रेस करिएगा ताकि आप लोगों को latest notification time to time पे मिलते रहे। कोई भी कोर्स अगर आप लोग लेना चाहते हैं टेस्टबुक सुपर कोचिंग पे और अगर आप लोग Central Bank Of India का पूरा कंप्लीट एक अच्छा सा डिजाइंड कोर्स लेना चाहते हैं तो टेस्टबुक सुपर कोचिंग की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइएगा, आप लोग सर्च करिएगा super coaching. Super coaching search करके आप लोगों को आपका गोल सर्च करना है। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए आप लोग बैंक की एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, बैंक सर्च करिएगा, आपको Central Bank Of India है ये वाला जो है ना आपका कोर्स आपको दिख जाएगा, जिसके अंदर आप लोगों को जो है ना बहुत ही वेल क्वालिफाइड एक्सपर्ट टीचर जो है ना पढ़ाने वाले हैं, ठीक है। और के साथ साथ प्यारे दोस्तों इस बैच को आप बाय करो ना उससे पहले आप लोगों को जो है ना एक कूपन कोड अप्लाई ज़रूर कर लेना है, ठीक है ना। जब भी आप लोग इस बैच को बाय करें उससे पहले आप लोग अप्लाई कूपन कोड पे क्लिक करना है और अप्लाई कूपन कोड पे क्लिक करके क्या करना है, S U N I L Sunil B ये कोड लगाना, अप्लाई कर देना, आपको डिस्काउंट मिल जाएगा ऑन the spot, ठीक है। तो इतना ही काम करना है आपको। और मेरा टेलीग्राम हैंडल है आपके लिए, वो है Sunil Sir टेस्टबुक। इस टेलीग्राम हैंडल को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा आप लोग, ताकि आप लोगों को latest notification time to time पे मिलते रहें। तो चलिए जल्दी से आप लोग जो है ना सभी के सभी आ जाइएगा। हम लोग बहुत अच्छे तरीके से, बहुत ही इंपॉर्टेंट तरीके से जो है ना वो पढ़ने वाले हैं, करंट अफेयर्स को पढ़ने वाले हैं। जल्दी जल्दी सभी बच्चे आ जाइएगा, कनेक्ट हो जाइएगा, शेयर ज़रूर कर दीजिएगा इस क्लास को आप लोग, ठीक है। और मुझे इतना भी बता सकते हैं आप लोग कि मेरा ऑडियो वीडियो बिल्कुल परफेक्ट है क्या, सही सुनाई दिखाई दे रहा है क्या आप लोगों को? <clears throat> चलिए तो हम स्टार्ट कर रहे हैं हमारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स, ठीक है ना। तो आइएगा हम लोग, ये हमारा सेशन जो है ना बड़ा इंपॉर्टेंट है। क्या इस चीज़ के अंदर हम लोग सीखने वाले हैं अभी? तो सबसे पहला सवाल आपके लिए क्या है फिलहाल के लिए वो पढ़ते हैं। Where did ISRO stabilise its second space port? सवाल पता है क्या आपसे किया है? सवाल आपसे ये किया है कि अभी इसरो ने अभी हाल ही के अंदर जो है ना अपना दूसरा स्पेस पोर्ट कहाँ पे ओपन किया है।
जेन्युइनली बहुत गजब का सवाल है, बड़े तसल्ली से सुनना क्योंकि इसके अंदर जो है ना बहुत अच्छे तरीके से आपको पूरी डिटेल जानने को मिलेगी। इसरो ने अभी रिसेंटली स्पेस पोर्ट अभी दूसरा लॉन्च किया है अपना, और वो कहाँ पे किया है, वो किया है एक्चुअली आपका कुलसेरपट्टिनम के अंदर। अब ये जगह कहाँ पे पड़ती है वो जगह मैं आपको एग्जैक्ट बताने की कोशिश करूँ तो ये पड़ती है जगह तमिलनाडु के अंदर। तमिलनाडु के अंदर एक जिला है जिसका नाम है तूतीकोरन, ठीक है ना। तमिलनाडु का एक डिस्ट्रिक्ट है जिसका नाम क्या है, तूतीकोरन, जिसको थूथुकुडी भी कहा करते हैं वहाँ पे। और थूथुकुडी कहिएगा या तूतीकोरन कहिएगा, वहाँ पे एक जगह है कुलसेरपट्टिनम, वहाँ पे अपना दूसरा लॉन्च पैड जो है ना उसको तैयार कर दिया है। और इससे क्या होगा, ये छोटे उपग्रह प्रक्षेपण वाहन जो है ना वहाँ से सारे के सारे लॉन्च किए जाएंगे। अब थोड़ा तसल्ली से समझते हैं इसको, है क्या हमारे पास में, ये ये किया क्या है इसरो ने, इसका पूरा कारनामा समझते हैं हम लोग। देखो ऐसा है, आप लोग अच्छे से ये बात जानते होंगे कि ये हमारी ठहरी धरती, हमारी पृथ्वी का <coughs> सॉरी राधे रानी कृपा रखे, क्या है जी हमारे पास में, ये हमारा <coughs> जो है ना पेनिनसुलर इंडिया है। पेनिनसुलर इंडिया <coughs> यानी कि हमारा दक्षिण भारत का हिस्सा हो गया। और इसके अंदर जो है ना एक्चुअली यहाँ आंध्र प्रदेश के अंदर, ठीक है ना, यहाँ पे आंध्र प्रदेश के अंदर जो है वो क्या, यहाँ पे आंध्र प्रदेश में एक आपकी जगह है जिसका नाम है श्री हरिकोटा, ठीक है ना, श्री हरिकोटा। आप लोगों ने ये बात सुनी है? बोलो हाँ या ना? ऑफकोर्स सुनी है सर जी। श्री हरिकोटा आंध्र प्रदेश में आपने सुना है? बिल्कुल सुना है सर। सीधा सा सवाल आ जाएगा, श्री हरिकोटा कहाँ पे? आंध्र प्रदेश में। साथ के साथ छोटे छोटे पॉइंट है, नोट करते जरूर जाना। श्री हरिकोटा आंध्र प्रदेश के अंदर है आपका ये। इसके बाद में अगली बात यह आती है कि यहाँ पे सतीश धवन स्पेस सेंटर है आपका, ठीक है ना, सतीश धवन स्पेस सेंटर है, यहाँ से हम लोग अपने सैटेलाइट को लॉन्च किया करते हैं, ठीक है सर, ये बात हमें पता है। यहाँ से करते दूसरा भी अभी तमिलनाडु के अंदर हो गया आपका कुल सेर, कुल सेर पट्टिनम हो गया आपका। इसको आप लोग शॉर्ट फॉर्म में कुल करके याद कर लेना, जल्दी याद हो जाएगा। मेरा सर सबसे पहला सवाल ना यही अराइज हुआ है कि आपने ना ये दोनों इसी साइड ही क्यों बनाए, आपने इस साइड क्यों नहीं बनाए? मतलब बोले तो सर ये वाला तो भारत का ईस्ट पड़ता है, ये भारत का वेस्ट पड़ता है, तो भारत के अंदर आपने ना सर जो छोर बना, जो आपने सैटेलाइट लॉन्चिंग सेंटर है ना वो पूर्वी भारत पे ही क्यों बनाए, आपने पश्चिमी भारत पे क्यों नहीं बनाए? और दुनिया के भी जितने भी सर मैं सैटेलाइट लॉन्चिंग पैड देखता या देखती हूँ ना, तो मुझे वो भी पूर्वी साइड ही दिखाई देते हैं, यानी कि <clears throat> ईस्टर्न साइड ही दिखाई देते हैं। तो इसके पीछे भी कोई खास वजह है क्या? हाँ बिल्कुल, इसके पीछे एक वजह है। वो वजह ये है कि भाई आप अपने इस गोले को देखिएगा, आप अपने इस धरती को देखिएगा। सर ठीक है, देख लिया हमने। अब इस धरती के ऊपर ये वाला पॉइंट कौन सा नॉर्थ हो गया सर, ये वाला कौन सा हो गया साउथ हो गया सर, और ये वाला कौन सा जी ईस्ट हो गया, और ये वाला कौन सा जी वेस्ट हो गया।
ठीक है सर, हमें ये भी पता लग गया। अब बात ये आती है कि जब आपकी धरती के बीचों बीच वाली लाइन है, ये क्या कहलाती है सर? इस लाइन को आप लोग कहा करते हैं, इक्वेटर कहा करते हैं, यानी कि भूमध्य रेखा कहा करते हैं। इसको ही आप विषुवत रेखा के नाम से जानते हैं। हाँ ठीक है सर, ये भी पता लग गया। अब बात ये आती है कि हमारी जो धरती है ना, हमारी जो अर्थ है ना, वो घूमती है वेस्ट से ईस्ट की ओर घूमती है, यानी कि वो पश्चिम से पूर्व की तरफ घूमती है। कैसे मतलब? मतलब वो घूमती है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमती है। जैसे आप लोग बाकी ग्रहों की स्थिति देखो, जैसे हमारे पास में सबसे पहले क्या हो गया, सन हो गया, सूर्य बाबा हो गए, ठीक है ना। सूर्य, सूरज के सबसे पास कौन सा लगता है ग्रह बताओ? सूरज के सबसे पास में लगता है बुध ग्रह लगता है। बुध के बाद में कौन सा, एक एक बार छोड़ के आगे बढ़ो, सारे याद हो जाएंगे। बुध के बाद में कौन सा आता है, बुध के बाद शुक्र, बुध के बाद में कौन सा आता है, वीर, छोड़ दीजिएगा, शुक्र लिख दीजिएगा, ठीक है ना। हिंदी में याद करो जल्दी याद होगा। अच्छा, बुध शुक्र के बाद में, शुक्र के बाद में शनि आता है, छोड़ दीजिएगा, संडे, संडे नाम का कोई ग्रह नहीं होता, पर संडे कहाँ मनाते हो, पृथ्वी पे मनाते हो, तो लो जी पृथ्वी हो गया, ठीक है ना। उसके बाद में क्या आता है आपका पास, मंडे, मंडे को छोड़ दो, एक एक छोड़ के चलना है बस। मंगल, मंगल के बाद में क्या आता है, बुध, बुध को छोड़ दीजिएगा, कौन सा आएगा, बृहस्पति आएगा, ठीक है ना। अच्छा, बृहस्पति के बाद में कौन सा आता है जी, आ, शुक्रवार आता है, छोड़ दीजिएगा, कौन सा आ गया जी, शनिवार आ गया। उसके बाद में अरुण वरुण हमेशा इकट्ठे रहते ही है, अरुण और वरुण इकट्ठे रहते ही हैं। अगर आप इंग्लिश मीडियम है तो ये इसको क्या कहते हैं, मरकरी कहते हैं, इसको वीनस कहते हैं, इसको अर्थ कहते हैं, उसको मार्स कहते हैं, उसको जुपिटर कहते हैं, सैटर्न कहते हैं, यूरेनस कहते हैं और नेपच्यून कहते हैं। और ये जो सारे प्लेनेट हैं ना, इन सारे प्लेनेट में से दो प्लेनेट को छोड़ के, I mean इस वीनस को और इस यूरेनस को, अरुण को और शुक्र ग्रह को, इन दो को छोड़ के बाकी सारे प्लेनेट जो है ना वो कैसे घूमते हैं, वो सारे के सारे घुमा करते हैं जी, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमते हैं। ध्यान रखना आप लोग। <clears throat> क्या कहा सर ने कि सारे प्लेनेट को शुक्र और अरुण दो को छोड़ के सारे के सारे क्लॉकवाइज घूमते हैं, ये दोनों एंटी क्लॉकवाइज घूमते हैं, ठीक है ना। ये कैसे घूमते हैं आपके, घड़ी तो ऐसे घूमी हमारी, ठीक है ना, और ये घूमते हैं ऐसे वाले, उल्टे घूमते हैं ये, ठीक है ना, ये घूमते हैं उल्टे घूमते हैं, इनके उल्टे लगे हुए हैं, ठीक है ना। तो ये घूमते हैं आपके क्लॉकवाइज, सॉरी बाकी सारे घूमते हैं क्लॉकवाइज, ये घूमते हैं एंटी क्लॉकवाइज। हमें तो हमारी धरती से मतलब है, हमें तो हमारी धरती रानी से मतलब है, पृथ्वी रानी से मतलब है हमारी, और हमारी पृथ्वी कैसे घूम रही है, क्लॉकवाइज घूम रही है। सर एक बात बताओ, पृथ्वी क्लॉकवाइज घूमे, कोई एंटी क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज घूमे, इसका इस सैटेलाइट वाले सवाल से रिश्ता क्या है? डायरेक्ट कनेक्शन है, इनडायरेक्ट नहीं है, डायरेक्ट है एकदम। क्या डायरेक्ट है जी? देखो आप यहाँ से कोई सैटेलाइट छोड़ रहे हो, कहाँ भेजना चाहते हो बताओ? सर स्पेस में भेजना चाहते हैं। स्पेस में सैटेलाइट भेजना चाहते हो मतलब धरती से बहुत दूर भेजना चाह रहे हो, 600-500 किलोमीटर ऐसे दूर दूर, दो दो हज़ार किलोमीटर दूर भेजना चाह रहे हो। हाँ सर इतना दूर तो भेजना चाह रहे हैं। अब आप दूर इतना सैटेलाइट भेजना चाह रहे हो तो आप ये बताइएगा कि इतना दूर जब आप सैटेलाइट को भेजोगे तो आपको जोर लगेगा कि नहीं लगेगा? हाँ सर लगेगा। तो एक बात बताओ, बचपन में साइकिल चलाई है क्या कभी? हाँ चलाई होगी, कभी कभी चलाई होगी साइकिल पक्का। आ, साइकिल चलाई है तो एक चीज़ अगर याद आ रही हो, मुझे तो बहुत अच्छे से याद आ रही है, तुम्हें भी याद आ रही होगी, जिस साइड चल रहे हैं हम लोग, मान लेते हैं कि ये रोड है हमारा और इस रोड के ऊपर आप चल रहे हैं और इस रोड पे अगर इधर हम चल रहे हैं, इधर की हवा चल रही होती थी ना, तो हमें पैडल नहीं मारने पड़ते थे। ये बात याद आ रही है ना? हम्म, नहर में नहाए होंगे कभी बचपन में? नहाए होंगे, मैं बहुत नहाया हूँ, ठीक है ना। स्विमिंग आती है मुझे तो आती है, तुम्हें भी आती होगी। अच्छा, स्विमिंग आती है, पर मान लो ये नहर होगी और इस नहर के अंदर हम लोग तैर रहे हैं, जिस उधर पानी जा रहा है उधर तैरने में तो क्या ही जोर आना है, पानी धक्के से धकेल रहा है ना। जोर तो तब आता है जब सामने हवा चल रही हो और उसके हम लोग विपरीत साइकिल जो है ना चला रहे हो। जोर तो तब आता था जब मान लो पानी तो जा रहा है इधर लेकिन हम तैर रहे हैं इधर, तो जोर आता है, तब स्विमिंग में जोर आता है, ठीक है ना। स्विमिंग भी एक एक्सरसाइज है, स्विमिंग करने में बहुत जोर आता है जब पानी के अपोजिट तैरते हैं हम लोग। जोर तो तभी आता है ना, जीवन जीना, जीवन आसान हो तो कोई जोर ही नहीं है, जीवन जीने में दिक्कत तो तभी ना जब विपरीत परिस्थिति आती है, तभी तो जीवन का एक असल मजा आता, तभी तो समझ में आता कि अच्छा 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 ये जीवन था, इसको ऐसे निकलना, इस परिस्थिति को ऐसे तो निकलना पड़ता है। तो वही चीज है कि भाई अगर आपकी धरती घूम ऐसे रही है, आपकी धरती कैसे घूम रही है, पश्चिम से पूर्व घूम रही है। आपकी धरती कैसे घूम रही है, पश्चिम से पूर्व घूम रही है आपकी धरती, और आपने यहां पूर्व से सैटेलाइट छोड़ दिया, मतलब क्या, साथ ही जोर लग गया। गेट it my point, समझे मेरी बात को? धरती घूम रही है पश्चिम से पूर्व घूम रही है, साथ के साथ ही घूम रही थी, घूमते घूमते साथ में एक चीज और छोड़ दी, लो भाई मैक्सिमम डिस्टेंस पे जाएगी ताकि आपको जोर कम आए। That's why दुनिया भर के अंदर जितने भी सैटेलाइट लॉन्चिंग पैड होते हैं ना, वो आमतौर पे ईस्टर्न साइड बनाए जाते हैं। समझे मेरी बात को? बहुत आसानी से क्रिस्टल क्लियर होगी होगी बात। हम इस चीज़ का फायदा उठाते हैं, इस, इस फोर्स का फायदा उठाते हैं हम लोग, ताकि जल्दी से वहां पे ले जाया जा सके। पहली बात पूरी हुई कि यहाँ क्यों बनाया, इसकी वजह क्या थी आपकी। आपके पास एक था सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में, दूसरा आपके पास में हो गया अब आपका कुलसेरपट्टिनम हो गया तमिलनाडु के अंदर। पक्का सवाल के आने वाला सवाल है पेपर में, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अब अगली बात समझो आप लोग, अगली बात इंपॉर्टेंट बताऊं क्या होती है आपकी। अगली बात इंपॉर्टेंट है कि इसरो अभी रिसेंट डेज में खूब न्यूज में है, और इसरो के सवाल पेपर में ना बनना लगभग लगभग लाजमी से ही समझ लो। सबसे पहली न्यूज बताता हूं इसकी क्या है। इसरो के अब तक के हिस्ट्री के अंदर, इसरो के अब तक की हिस्ट्री के अंदर जो है ना टोटल तीन ऑब्जर्वेटरी सैटेलाइट है, ठीक है ना। इसरो के अब तक के हिस्ट्री के अंदर जो है ना टोटल कितने, तीन ऑब्जर्वेटरी सैटेलाइट है, मतलब इसने अपने जीवन के अंदर जो है ना टोटल तीन ऑब्जर्वेटरी सैटेलाइट जो है ना वो भेज रखे हैं। मैं यहां पे लिख देता हूं I S R O ISRO के, इसरो के टोटल, इसरो के टोटल जो है ना तीन ऑब्जर्वेटरी सैटेलाइट है। इसरो के तीन ऑब्जर्वेटरी सैटेलाइट है अब तक के। ऑब्जर्वेटरी का मतलब क्या होता है? ऑब्जर्वेटरी का मतलब होता है निगरानी रखना, ठीक है ना, निगरानी, निगरानी रखना, ठीक है ना, निगरानी रखना, निगरानी रखने वाली टोटल इसके कितने सैटेलाइट है अभी तक के लिए? तीन है। बड़ी ध्यान से सुनना, बहुत अच्छी चर्चा है ये। ये सवाल आपके exam perspective one of the most important सवाल होने वाला है, ठीक है। तीन ऑब्जर्वेटरी सैटेलाइट बोले। पहला कब लॉन्च हुआ सर? पहला लॉन्च हुआ था साल 2015 में, 2015 में लॉन्च हुआ था फर्स्ट वन is, ठीक है ना। अच्छा, 2015 में लॉन्च हुआ था और इसका नाम क्या था? इसका नाम था एस्ट्रोसेट, ठीक है ना। सेकंड लॉन्च हुआ था सर जी आपका 2 सितंबर को, 2 सितंबर 2023 को, 2 सितंबर 2023 को लॉन्च हुआ था। और इसका नाम क्या है? इसका नाम था जी आपका आदित्य एल वन, ठीक है ना। P S L V polar satellite launch vehicle C fifty seven से जो है इसको भेजा गया, ठीक है। और, और जो है ना क्या है सर, और इसको जो है ना हम लोगों ने धरती से, इसको हम लोगों ने धरती से 15 लाख किलोमीटर, 15 लाख किलोमीटर जो है ना वो दूर भेजा है, 15 लाख किलोमीटर दूर भेजा है इसको हमने। मतलब बोले तो सर, मतलब बोले तो ये हमारी ठहरी पृथ्वी रानी, ये हमारी ठहरी पृथ्वी, ठीक है। और इस पृथ्वी से ये सूरज ठहरा जी, हमारे सूर्य बाबा हो गए, सूर्य बाबा। अच्छा, सन बाबा जो है ना धरती से सर कितने किलोमीटर दूर है? सूरज बाबा धरती से ना 15 करोड़ किलोमीटर दूर है। कितने हैं? 15 करोड़, इट्स 15 करोड़। एग्जैक्ट तो नहीं है क्योंकि अप एंड डाउन होता रहता है, क्योंकि 3 जनवरी और 4 जुलाई एपिलियन पेरिलियन की घटना होती रहती है। तो वैसे बता रहा हूँ कि 15 करोड़ किलोमीटर दूर है ऑन एन एवरेज, आप मतलब मान के चलो तो। पर हमने धरती से, हमने धरती से 15 लाख किलोमीटर, ध्यान रखना आप लोग कितना हमने, हमने 15 लाख किलोमीटर दूर एक जगह है जिसका नाम है L one point, Lagrange point number one जो है ना, वहां पे अपना सैटेलाइट जो है ना वो जाके छोड़ दिया, जिसका नाम है आदित्य एल वन। और आदित्य एल वन ये क्या करेगा, ये सूरज से निकलने वाले सोलर फ्लेयर, सूरज का तूफान, सोलर का, सूरज का एटमॉस्फेयर, उसको स्टडी करेगा, उसका अध्ययन करेगा। उसके लिए हम लोगों ने ये भेज दिया। सर एक बात बताओ, यहीं पे क्यों भेजा? क्योंकि ये एल वन पॉइंट पता है क्या है, ये वो पॉइंट है जहां से जो है ना आपकी ग्रेविटी नहीं लगती है। मतलब बोले तो सर, मतलब बोले तो ये है कि जहां से जो है ना आपका पृथ्वी की और सूरज की ग्रेविटी दोनों की नहीं लगती। मतलब बोले तो ऐसा कि ना सूरज खींचेगा ना पृथ्वी खींचेगी, यहाँ पे डिस्ट्रक्शन जीरो है, यहाँ पे ग्रेविटी एकदम जीरो है। यहाँ से एक टक बैठा देखेगा, क्या देखेगा? सूरज से निकलने वाले सोलर फ्लेयर, आग के गोले निकलना, सूरज से निकलने वाले मैग्नेटिक रेज, सूरज का एटमॉस्फेयर क्या है, हमने जो पढ़ा है सूरज के बारे में क्या वो सही है क्या, उन सबको स्टडी करेगा। ये ऑब्जर्वेटरी मिशन, ऑब्जर्वेशन का मतलब यही है ना, ऑब्जर्वेटरी, ऑब्जर्व करेगा ये।
अच्छा एक बात बताओ सर, ठीक है ना, ये स्पेस ऑब्जर्वेशन के लिए था पहले, ये एक बात बताओ, हमने सूरज को भेजा है, सूरज के पास स्टडी करने वाला हमने भेजा है, तो क्या अब तक कोई दुनिया का कोई बाकी देश नहीं गया हुआ है क्या? यहाँ पे गया हुआ है ना, कौन? नासा गया हुआ है, ठीक है ना। कौन गया हुआ है? नासा। अमेरिका की स्पेस एजेंसी नासा है, जानते हो आप लोग? इसका आप बता सकते हो कमेंट बॉक्स में, नासा का फुल फॉर्म बता सकते हो मुझे क्या है, चलो बताओ। नासा जो है ना, नासा का एक मिशन है जिसका नाम है पार्कर प्रोब, ठीक है ना, जिसका नाम क्या है आपका? पार्कर प्रोब। ये पार्कर प्रोब है। पार्कर प्रोब क्या है सर? ये सूरज के बाहर चक्कर काट, जैसे मान लो ये सूरज हुआ, ठीक है ना, ये सन हुआ और इसके बाहर चक्कर काट रहा है, ये चक्कर काट रहा है, चक्कर काट रहा है, एकदम एग्जैक्ट नहीं है पार, एक इसका ग्यारहवां चक्कर था आई गेस, वो बिल्कुल पास से होकर गुजरा था। यूँ समझ लो एक लड़की है ये, ठीक है ना, और उसके बाहर एक लड़का चक्कर काट रहा है, काटे जा रहा है, काटे जा रहा है, काटे जा रहा है। एक दिन ऐसा हुआ कि इसके बिल्कुल पास से गुजरा, पर्ची फेंक के चला गया। बस ऐसा समझ लो, याद करने के लिए, ठीक है ना, कॉरिलेट कर लोगे, ठीक है ना, ऐसे ऐसे। पार्कर प्रो, पार्कर एक पेन, पार्कर पेन की कंपनी, कभी यूज़ किया तुमने पार्कर पेन? मैंने यूज़ किया, स्कूल में बहुत यूज़ किया मैंने, कॉलेज टाइम में बहुत यूज़ किया। पार्कर, पायलट, टेकोमीटर और टेक्नोमीटर, ये मेरे मोस्ट फेवरेट पेन हुआ करते थे मेरे कॉलेज के दिनों में, और मेरे सभी दोस्तों में होते ही मेरे पास में थे, बाकी तो यूज़ नहीं करते थे, पर मेरे को बड़ा कलेक्ट, पेन के कलेक्शन का बहुत ज़्यादा शौक हुआ करता था मुझे, ठीक है ना। इवन अभी भी है, पर इतना अभी लिखने का काम पेन पे होता नहीं, तो यहीं लिखने का होता है ज़्यादातर तो। बाकी पार्कर, पायलट, पायलट पेन बहुत मतलब बढ़िया पेन हुआ करता था, ठीक है ना, अभी भी आता है खैर वो। और इसके अलावा टेकोमीटर और टेक्नोमीटर, ये चारों pen one of the best pen थे मेरे लिए, तो सबने भी यूज़ किए होंगे खैर। तो चलो खैर, ये पृथ्वी और ये सारी बात होगी आपकी, ठीक है सर जी, ये बात होगी हमारी इसरो के टोटल सैटेलाइट वगैरह, ये बात भी होगी। ऑब्जर्वेटरी सैटेलाइट, अच्छा सर आपने कहा था इसरो के टोटल तीन ऑब्जर्वेटरी सैटेलाइट है आपके, अब तीन तो है पर दो तो बता दिया आपने, तीसरा कौन सा है? अब तीसरा सुनो आप लोग, बहुत तसल्ली से सुनना, तीसरा, तीसरा बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरे का नाम क्या है? तीसरे का नाम है आपका XPoSat, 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 XPoSat x-ray meter, XPoSat x-ray, XPoSat x-ray polarimeter, इसका पूरा नाम ये है पोलारीमीटर। ये अभी रिसेंटली इसरो ने छोड़ा है, और ये कब छोड़ा है पता तुम्हें? ये छोड़ा है एक जनवरी को, एक जनवरी 2024 को छोड़ा है ये। ये भी अपने आप में बेहद खास है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है ये। क्या है सर इसके अंदर खास ऐसा? मैं बताता हूँ इसके अंदर खास क्या। मैं इसको ना लिखना नहीं पड़ेगा, पहले से एक आपको डायरेक्ट जो है ना एक स्लाइड के अंदर दिखा देता हूँ इसके अंदर कि इसके अंदर जो है ना वो क्या है इंपॉर्टेंट, ठीक है ना। ध्यान से देखना, एक स्लाइड के अंदर ही दिख जाएगा तुम्हें ये।
हम्म, ये देखो, ये हमारा एक्सपोसैट है, ये दुनिया का दूसरा है, ये world's only second x-ray polarimeter satellite है। दुनिया में दो ही देश ऐसे हैं जिन्होंने एक्सरे की स्टडी करने के लिए अभी हाल ही में एक, एक इंस्ट्रूमेंट भेजा है, एक सैटेलाइट भेजा है। सर पहला देश कौन सा है? पहला देश है अमेरिका, नासा। नासा ने भेजा है, 2021 में भेजा था। उसका नाम था आपका <coughs> सॉरी ठीक है ना, उसका नाम आपका क्या है? उसका नाम था I x P E, ठीक है ना, 2021 में भेजा था। नासा का जो 2021 में भेजा हुआ मिशन जो है ना, इसका नाम क्या है आपका? इसका नाम है I X P E. I X P E mission है, ये 2021 में भेजा हुआ है आपका। 2021 वन के अंदर जो है ना ये मिशन भेजा हुआ है आपका 2021 के अंदर। ये पोलैरीमीटर है, ठीक है, बिल्कुल अच्छी बात है। धरती से हमने इसको 650 किलोमीटर दूर भेजा है, ध्यान रखिएगा। इसके साथ में दो मॉड्यूल भेजे हमने, मतलब दो पेलोड है, दो इंस्ट्रूमेंट है जो एक्सरे को स्टडी करेंगे। किस लिए भेजा है? एमिशन ऑफ एक्सरे, ब्रह्मांड के अंदर निकलने वाली जो एक्सरे है ना उनको स्टडी करेंगे हम लोग। इसके अलावा मैग्नेटिक फील्ड जो है ना, इस मैग्नेटिक फील्ड के बारे में स्टडी करेंगे। ब्लैक होल की स्टडी करेंगे हम लोग। Nature of emitting source, magnetic field कहाँ से निकलता है उसके बारे में पढ़ेंगे। दो इंस्ट्रूमेंट भेजे, एक एक्सपेक्ट और एक पॉलीएक्स। पॉलीएक्स का मतलब क्या है? Polarimeter instrument in x-ray, polarimeter instrument in x-ray. ये क्या करेगा? ये एक्चुअली स्टडी करने वाला है मीडियम इंटेंसिटी एक्सरे को पढ़ेगा। ये पढ़ेगा मीडियम इंटेंसिटी एक्सरे, और मीडियम इंटेंसिटी एक्सरे का रेंज होता है 8 से लेके और 30 किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट। 8 से लेके 30 किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट का जो है ना रेंज होता है किसका? मीडियम इंटेंसिटी एक्सरे का। अच्छा, दूसरा भेजा है हमने यहाँ पे एक्सपेक्ट भेजा है, x ray spectroscopy and timing. इसका फुल फॉर्म है x ray spectroscopy and timing. और ये क्या करेगा? ये ना लो इंटेंसिटी एक्सरे को खोजेगा। लो इंटेंसिटी का मतलब है 0.8 से लेके 15 किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट, यानी कि 0.8 से लेके 15 किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अब गजब की बात क्या है जो तुम्हारे पेपर में बन सकती है वो सुनिएगा तुम लोग। पेपर में ये बन सकती है कि अब से पहले जो नासा ने छोड़ा हुआ है ना आपका, वो आई एक्स पी ई जो छोड़ा हुआ है ना वो आपका था एक्सपेक्ट टाइप का था। वो किस टाइप का था? एक्सपेक्ट टाइप का था आपका। हमने जो छोड़ा है ना वो, वो मतलब लो इंटेंसिटी वाला था कह सकते हो आप लोग। हमने जो छोड़ा है ना वो मीडियम इंटेंसिटी वाला भी है, यानी कि दुनिया में ऐसा कोई देश है ही नहीं जिसने मीडियम इंटेंसिटी एक्सरे को पढ़ने वाला अब से पहले कोई सैटेलाइट छोड़ दिया होगा। Now clap for India, Bharat के लिए इसके लिए तालियाँ हो जानी चाहिए क्योंकि बहुत ही यूनिक काम किया है। इसको बनाया किसने है सर? पॉलीएक्स को इसको बनाया है रमन इंस्टीट्यूट जो कि बेंगलुरु में पड़ता है।
इसको किसने बनाया सर एक्सपेक्ट को? इसको बनाया you are Rao satellite centre ने, जो भी बेंगलुरु में ही है। You are Rao कौन है जानते हो ना? सैटेलाइट मैन ऑफ इंडिया कहलाते हैं। 1975 में भारत का पहला सैटेलाइट जिसको आर्यभट्ट कहते हैं, उन्हीं के तत्वाधान में लॉन्च हुआ था, तो करके ध्यान रख लेना आप लोग। तो इसरो के तीन ऑब्जर्वेटरी मिशन मैंने आपको बता दिए, तीनों के तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है। और तीनों ऑब्जर्वेटरी मिशन की अगर हम बात कर रहे थे ना, उसमें से अगर मैं कहता हूँ आप लोगों को एक बात और भी बताता हूँ फिर आपको मैं, यहाँ से भी सवाल आपका यकीनन बन सकता है ये वाला। इसरो के ही द्वारा लॉन्च किया गया था विक्रम एस रॉकेट। अब ये विक्रम एस रॉकेट क्या है सर बताइए? विक्रम एस रॉकेट जो है ना, ये India's first privately developed rocket है। ये भारत के द्वारा बनाया गया पहला प्राइवेट। अब देखो ध्यान रखना, दुनिया के अंदर जो बनाया गया प्राइवेटली रॉकेट है ना, बनाया गया दुनिया के अंदर बनाया गया, उसका नाम क्या है? आ, उसका नाम है फाल्कन 9, ठीक है ना। उसका नाम क्या है? उसका नाम है फाल्कन 9, फाल्कन 9। ये फाल्कन 9 है, ये स्पेस एक्स कंपनी का है, अमेरिका की जो प्राइवेट कंपनी है स्पेस कंपनी जो, जिसका नाम क्या है? स्पेस एक्स। सरकारी कंपनी का नाम तो नासा है, प्राइवेट कंपनी का नाम स्पेस एक्स है। ऐसे इंडिया के अंदर सरकारी स्पेस कंपनी का नाम तो इसरो है, लेकिन प्राइवेट कंपनी कौन सी है इंडिया की? One of the most most important question है, ध्यान रखना, developed by Skyroot Aerospace that is in Hyderabad. मतलब भारत की सरकारी स्पेस कंपनी का नाम तो है ISRO, Indian Space Research Organisation, private company का नाम है स्काई रूट एरोस्पेस। भूलना मत, पेपर के लिए बड़ा अच्छा सवाल बन सकता है और बहुत अच्छे सवाल आते हैं कई कई बार आपके पेपरों में। तो स्काई रूट एरोस्पेस इस कंपनी का नाम है, ध्यान रख लीजिएगा आप लोग। हैदराबाद की एक कंपनी है, ध्यान रख लीजिएगा आप लोग यहाँ पे, ठीक है ना। अच्छा सर जी, अच्छा इसके बाद में एक बात याद रखना आप लोग यहाँ पे कि इसको लॉन्च किया था इसरो ने, कहाँ से लॉन्च किया था? सतीश धवन स्पेस सेंटर से लॉन्च किया था और इस मिशन का नाम था प्रारंभ मिशन था, ठीक है। अच्छा, इसरो का जो आदित्य एल वन था ना, वो किससे भेजा गया? देखो आदित्य एल वन मैंने बताया था अभी आपको, P S L V C fifty seven से भेजा गया। अच्छा, थोड़े दिन पहले मैंने अभी बताया था ना आपको, वो भेजा 1 जनवरी को, कौन सा? 1 जनवरी 2024 को भेजा था। कौन सा? 1 जनवरी 2024 को भेजा था, एक्सपोसेट भेजा था, एक्सपोसेट। वो किससे भेजा गया? वो भेजा गया P S L V C fifty eight से भेजा गया, वो P S L V C fifty eight से भेजा गया आपका, वो ध्यान रखना। पी एस एल वी का मतलब पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, ठीक है। अच्छा सर, आदित्य एल वन क्यों भेजा गया था? आदित्य एल वन भेजा गया to study solar sun atmosphere, यानी कि सूरज के एटमॉस्फेयर को पढ़ने के लिए भेजा गया। डिजाइन डेवलप किसने किया था सर? इसरो ने किया था। लॉन्च कब किया सर? 2 सितंबर 2023 को। बजट कितना है सर जी? 400 करोड़ है। ये सारी बातें पेपर में पूछी जा सकती है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अगली बात है कि जिस रॉकेट से भेजा गया उसका नाम तो P S L V C fifty seven है। कहां से भेजा गया? सतीश धवन स्पेस सेंटर जो हमारा श्रीहरिकोटा में पड़ता है। कितने दिनों का ये मिशन है? ये 5.2 साल का मिशन है, यानी कि 5.2 ईयर का। राउंड फिगर करके आप लोग 5 ईयर कर सकते हो, अदरवाइज 5.2 ईयर का ये टोटल मिशन है आपका।
सर ये अपने साथ में कितने इंस्ट्रूमेंट लेके गया? तो ये अपने साथ में टोटल सेवन पेलोड लेके गया था, ध्यान रखिएगा, टोटल सेवन पेलोड लेके गया था आपका ये, ठीक है। और इसमें से एक आपका विजिबल एमिशन लाइन क्रोनोग्राफ है, इसके अलावा जो है ना आपका क्रोनोग्राफ है, इसके अलावा सोलर अल्ट्रावायलेट इमेजिंग है, Aditya L one wind particle है, वहाँ के विंड को स्टडी करने के लिए, प्लाज्मा को स्टडी करने के लिए, low energy x-ray, high energy x-ray और मैग्नेटोमीटर, ऐसे करके टोटल सात पेलोड जो है ना ये अपने साथ में लेके गया है। टोटल सेवन पेलोड है, मतलब ये इंस्ट्रूमेंट्स है, ये अपने साथ में लेके गया है आपके लिए, ठीक है ना। एक का नाम वी ई एल सी है, विजिबल एमिशन लाइन क्रोनोग्राफ है आपका, सोलर कोरोना और डायनामिक्स को स्टडी करेगा ये। इस पेलोड को डेवलप किया है Indian Institute of Aerophysics Bengaluru के द्वारा विद कोलैबोरेशन ऑफ इसरो। एक आपका गया है इसके अंदर सूट गया है, यानी कि अल्ट्रावायलेट इमेजिंग टेलीस्कोप को स्टडी करेगा। इसको डेवलप किया है inter university centre for astronomy and astrophysics Pune के द्वारा। एक P S L V Aditya L one गया है आपका, ठीक है ना। ये P S L V Aditya L one जो ना ये एक्सरे को स्टडी करने वाला है, इसको U R Rao satellite centre Bengaluru के द्वारा डेवलप किया गया। तो ये ऐसे टोटल सात इसके अंदर गए हैं आपके। इसरो का फुल फॉर्म क्या है सर? इसरो का फुल फॉर्म है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। कब बना था सर इसरो? 1969 में बना था। हेडक्वार्टर कहाँ पे है सर इसका? बेंगलुरु के अंदर है। बनाया किसने था सर? विक्रम अंबालाल साराभाई ने। Now who is founder? Founder की बात कर रहे हो आप लोग ना, फाउंडर, तो फाउंडर कौन है सर इसके? फाउंडर का नाम है जी इसके अंदर विक्रम अंबलाल, विक्रम अंबलाल साराभाई, ठीक है ना, विक्रम अंबलाल साराभाई, विक्रम अंबलाल साराभाई, याद रखना ये फाउंडर है इसके आपके। और इसके अभी करंट में चेयरमैन कौन है? दसवें चेयरमैन है एस सोमनाथ नाम है उनका। एस सोमनाथ जो है ना करंट में इसके दसवें चेयरमैन है, तो ध्यान रखना ये वाली बात भी। अच्छा, इसरो का साल 2023 में बहुत इंपॉर्टेंट मिशन था, that is Chandrayaan three, and one of the most important, और यहां से सवाल बनना भी लगभग लाजमी है। चंद्रयान थ्री के पास में तीन मेन कंपोनेंट थे। अब पहली तो बात ये याद रखना, पहला कंपोनेंट कौन सा था? पहला कंपोनेंट उसका था प्रोपल्शन मॉड्यूल। प्रोपल्शन मॉड्यूल क्या है सर? ये उड़ के गया और चंद्रमा की कक्षा के अंदर छोड़ दिया। जो चंद्रमा की कक्षा थी, मतलब चंद्रमा का ऑर्बिट था ना, उसके साथ में जो है ना इस चंद्रयान थ्री को छोड़ दिया, साथ के साथ घुमाने लग गया। उसके अंदर से निकला है एक्चुअली आपका विक्रम लैंडर। विक्रम के नाम पे नाम रखा गया, विक्रम साराभाई का नाम, विक्रम लैंडर, मतलब जो असल में चांद की धरती पे जाके उतरा, लैंड किया, उतरा जाके ये विक्रम लैंडर। और उसके अंदर से निकल के आया रोवर, जिसका नाम है प्रज्ञान रोवर, और प्रज्ञान रोवर उसके अंदर से निकल के चला, जो कि एक्चुअली स्टडी करने के लिए for it is use for collecting information, जो इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करने के लिए है आपका ये। तो चंद्रयान थ्री का जो कंप्राइजेस थ्री मेन कंपोनेंट, तीन मेन कंपोनेंट है जिसके अंदर first one is a propulsion module है। पहला प्रोपल्शन मॉड्यूल है, ये किस लिए, किस लिए ये? It will take the spacecraft to the orbit of the Mars. तो उस ऑर्बिट ऑफ the मास के अंदर आ गया। सेकंड क्या है, ये रोवर मून सरफेस के ऊपर जाके ये उतरा। तीसरा रोवर है इसके अंदर, इसका नाम प्रज्ञान है, जो कि वहां जाके इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर रहा है। सर चंद्रयान के अब तक टोटल कितने मिशन जा चुके हैं? तो टोटल तीन मिशन जा चुके हैं। फर्स्ट जो चंद्रयान था, चंद्रयान वन जो था ना आपका, वो आपका 2008 में गया था, तीन सौ छियासी करोड़ उसका बजट था टोटल। 2019 के अंदर दूसरा गया था आपका, और इसका नाम था मार्क थ्री बाहुबली रॉकेट से गया, तकरीबन 978 करोड़ जो है ना इसका टोटल बजट था। और तीसरा अब गया है 14 जुलाई 2023 को गया, 23 अगस्त 2023 को जाके वहां पे उतर गया। और ये इसका टोटल बजट जो है ना 615 करोड़ है, सिक्स है ये, माफ करना पीडीएफ लो तो 615 होगा, 615 करोड़ में टोटल गया है ये आपका। आदि पुरुष मूवी से तो मतलब कम, आदि पुरुष मूवी 700 करोड़ में बनी थी ना, ये ऐसा समझ लीजिए 615 करोड़ में चला गया। <coughs> कितने दिनों का था सर? ओनली 40 डेज का। आप ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मुझसे पूछोगे, सर इतना दूर गया है तो इतना तेल कहां से लाए होंगे? लिक्विड तो ले जा नहीं सकते, सॉलिड ले जाने में ले जाओगे सॉलिड तो फिर जलेगा कैसे? बिना ऑक्सीजन तो आग नहीं पकड़ता कोई भी फ्यूल, क्योंकि ऑक्सीजन खुद नहीं जलता, it helps in combustion. पढ़ा होगा ना आप लोगों ने, ऑक्सीजन जलाने में सहायक होता है, खुद नहीं जलता है। अब आप ये बहुत बड़ा कंफ्यूजन में होंगे यार, तो एक काम करो, फिर हम क्या करें, फिर हम लोगों ने क्या किया, उसी लिक्विड फ्यूल को जमाया विद ऑक्सीजन क्रिस्टल। वो टूथपेस्ट आती है ना ऐसे, मतलब उसमें क्रिस्टल डले होते हैं, वैसे एड वेड आती है ऐसे खुल के, वाह ऐसे मुंह खुल के ऐसे बहुत तेज सी हवा चलने लग जाती है, ऐसे ऐसे एड वेड देखी होगी तुम लोगों ने, उस ऐसे वही क्रिस्टल, वही क्रिस्टल है आपके। तो लिक्विड फ्यूल को सॉलिड बनाया विद ऑक्सीजन क्रिस्टल, ताकि वो क्रिस्टल जलाए और फ्यूल जल जल के जो है यूज होता रहे। और उस टाइप के इंजन को आप क्रायोजेनिक इंजन कहा करते हैं। क्या बोला सर ने? उस टाइप के इंजन को क्या कहते हैं? क्रायोजेनिक इंजन कहते हैं। और इंडिया का पहला क्रायोजेनिक इंजन था Vikas, India first cryogenic engine that is Vikas. But अब जो हमने भेजा वो सी ट्वेंटी भेजा है, सी ई ट्वेंटी भेजा है, और ये इंडिया का सबसे बड़ा क्रायोजेनिक इंजन था आपका। तो powered by C E twenty cryogenic engine, India largest cryogenic engine. इसका टोटल बजट 615 करोड़ था। रितु कारिधाल, <coughs> महिला, महिलाओं को सम्मान इसके लिए रितु कारिधाल, रितु कारिधाल ने इस पूरे प्रोजेक्ट चंद्रयान थ्री को जो है ना वो लीड किया था। और हमारे हरियाणा की बहू, अंबाला की बहू आरुषि सेठ जो है ना उसने उस समय एंकरिंग की थी इसके अंदर। इसके अलावा जो है ना इसके ऑब्जेक्टिव क्या थे? ऑब्जेक्टिव ये थे भाई, एक तो हम धरती पे ना आ, मतलब चांद की धरती के ऊपर सॉफ्ट लैंडिंग करवा पाए, क्योंकि अमेरिका है, चाइना है, रशिया है, उसके बाद चौथा देश हमारा बन गया। एक बात इंपॉर्टेंट। सेकंड बात इंपॉर्टेंट ये कि हम सॉफ्ट लैंडिंग तो चलो करवा रहे हैं, तो चलो ठीक है, सॉफ्ट लैंडिंग के साथ साथ जो है ना वहाँ पे बहुत अर्थ पे आ, मतलब वहाँ की अर्थ की धरती पे जो है ना बहुत रेयर मेटल है, तो उन रेयर मेटल की स्टडी भी करना बहुत ज़रूरी है, फ्यूचर में बहुत काम आएंगे आपके वो, ठीक है। तो इस करके साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट वगैरह करने हैं, एक अपने आप को सिद्ध भी तो करना होता है ना। अब आपको कह दो कि ये करने से क्या हो जाए, अपने आप को प्रूव भी करना होता है ना कि हाँ मैंने ऐसा किया।
मैंने ये किया, ठीक है ना, बस अब ऐसा इंडिया ने मैंने किया, ऐसा सीधा सा काम यही है आपका, ठीक है। चलिए आगे जाते हैं। तो union minister Amit Shah inaugurated the country's first nano DAP plant at which location, यानी कि यूनियन मिनिस्टर अमित शाह, अमित शाह जी ने भारत का पहला नैनो डीएपी प्लांट जो है ना वो कहाँ पे इसको जो है ना लॉन्च किया है। भारत का पहला नैनो डीएपी प्लांट, भारत का पहला नैनो डीएपी प्लांट जो है ना इन्होंने लॉन्च किया है गुजरात की राजधानी जो कि कहाँ है आपकी जी, गांधीनगर के अंदर, गांधीनगर के अंदर जो है ना लॉन्च किया है। Now turn to, turn to right, या यूँ कह सकते हो कि एक ऐसी एक बारी आती है कि जब आप इसका कॉपी पे इसको लिखने की नोट करो या अच्छे से नोट नोट्स बनाओ इसके अच्छे से, तीन नंबर चार नंबर पाँच नंबर कैसे क्वेश्चन बनाया करते हैं ना, ऐसे आप लोग जो है ना इसको लिख सकते हो क्या कि what is nano urea, what is nano DAP. पहली तो बात आती है नैनो डीएपी क्या होता है, पहले इसको समझ ही लेते हैं हम लोग, ठीक है ना, लिखने की बारी तो बाद में लेके आते हैं। सीधी सी बात आती है यार, नैनो पहले ना बहुत बड़े बड़े बैग आते, पहले के आज भी आते हैं भैया, ठीक है ना। यूरिया का ऐसे बड़ा सा कट्टा आता है, पचास किलो का आता है, यूरिया से सफ़ेद चीनी जैसे दाने से होते हैं। कभी बचपन में फांके हो क्या उसको? मैं एक बार बचपन में फांक दिया था, मुझे ऐसा लगा वो चीनी है, ठीक है ना, वाइट वाइट सफ़ेद सी पड़ी थी, फांका मारा, ठीक है ना, फिर बाद में पता लगा वो तो यूरिया है। तो खैर यूरिया जो है ना उसमें forty six point six percentage के अराउंड नाइट्रोजन होती है आपकी। तो अब जो यूरिया है एक्चुअली आपकी, अब, आ, अब बात यह आती है कि देखो हम यूरिया क्यों डालते हैं खाद, क्योंकि पौधों के अंदर नाइट्रोजन की कमी होती है। और उसका पता है प्रोसेस क्या होता है, प्रोसेस I guess तुम सभी गांवों से संबंधित हो या इतना तो एक ग्रामीण परिवेश में समझ ही लिए होंगे भारत के अंदर आके कि कैसे होता है। खेतों के अंदर क्या होता है कि छींटते होते हैं पहले यूरिया को, ठीक है ना, खेतों में यूरिया को छींट दिया, उसके ऊपर पानी लगा देते हैं, फिर बाद में या पानी लग रहा होता है साथ ही साथ किसान क्या करता है यूरिया छींट देते हैं। इससे पौधों में नाइट्रोजन की वैल्यू कम होती है ना, नाइट्रोजन मिल जाता है, पौधों के अंदर पीलापन होता है, वो थोड़ा सा आ, ग्रीन ग्रीन सा आ जाता है, या स्टोमेटा जैसे टाइप हरे हो जाते हैं वो। और क्योंकि हमारे भारत की सभी मिट्टियों में नाइट्रोजन की, फॉस्फोरस की, ह्यूमस, ह्यूमस मतलब गले सड़े पत्तों की खाद होती है, तो उनकी तो कमी है ही है। अभी और डीएपी भी ऐसे है, डी आपका ज़मीन की उर्वरता को बढ़ाने के लिए खाद होगी ये भी। अब क्या होता है इनके लिए पचास पचास किलो के भारी बैग यार उठा के कौन चले, बहुत मुश्किल काम है। अब एक छोटी सी बॉटल आ गई, ये देखिएगा, ये छोटी सी बॉटल आ गई, ठीक है ना, पिछले पिछले ये देखिएगा, बस इतनी सी बॉटल है ये, ये इतनी सी बॉटल जो है ना आपकी, ये उस पचास किलो वाले बैग का काम करेगी। मतलब सर अब पहले जो छींटना पड़ता था, अब क्या करना पड़ता है, इसकी स्प्रे करनी पड़ती है, हाथ वाली वो स्प्रे, ठीक है ना, ऐसे ऐसे चलती है वो पीछे बैक पे मतलब बांध के उसको उसमें स्प्रे भर के, और इसे किसान लोग करते हैं, देखे होंगे तुम लोगों ने ऐसे ऐसे ऐसे, ठीक है ना। आजकल बहुत सारी मशीन आ गई, लेकिन वो एक अपना एक रूप है उसका भी अलग भी मशीन का, या उसको डोली बोलते हैं, ठीक है ना, देसी भाषा में डोली या डोलकी ऐसे करके बोलते हैं। तो खैर उस डोली से जो स्प्रे की जाती है, जैसे पत्तों पे ही, पौधों के पत्तों पे स्प्रे छींट देते हैं। इससे क्या होता है सर, इससे जो पहले 48 घंटों में असर करती थी, ये अब कुछ और कम घंटों में ही सफर जो है ना असर कर जाएगी। मतलब पत्तों के थ्रू जो ना, पहले क्या जड़ के थ्रू पत्तों में आता था, अब पत्तों के थ्रू जड़ में जाएगा।
वेस्ट कम होगा। फायदा क्या है सर इसका? जमीन में जब आप यूरिया डालते हो ना तो जमीन को यूरिया नहीं चाहिए, एक्चुअली पौधे को चाहिए होती है, लेकिन जहां पड़ी वो जमीन को नुकसान पहुंचाएगा। मतलब आपकी जमीन के अंदर जो है ना मिट्टी का प्रदूषण होगा। कहते हैं ना उर्वरक खाद यूज करने से आपका मिट्टी के अंदर <coughs> प्रदूषण होता है। आजकल बहुत सारे लोग उर्वरक मतलब कम डालते हैं, ऑर्गेनिक चीज़ें खाते हैं। उनमें से मैं एक हूँ। मैं मतलब एक छोटे से क्यारी के अंदर अपने लिए खाने पीने के लिए जो ना ऑर्गेनिक चीज़ों का ही इस्तेमाल करता हूँ, ठीक है ना। पसंद भी वही है, एक स्वाद भी अलग ही होता है और हेल्थ के लिए भी बहुत ही ठीक ठाक रहता है। जितना खाओ उतना एटलीस्ट अच्छा तो खा पाओ एटलीस्ट। तो एक्चुअली क्या है कि ये इफ्को कंपनी के द्वारा नैनो डीएपी है, इसमें लिक्विड होता है, इसको स्प्रे से या पानी के अंदर डाल के उस तरीके से लॉन्च मतलब डाला जाता है, ठीक है। गांधीनगर गुजरात का बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे फिलहाल के लिए चल रहा है क्या, एक चल रहा है ग्लोबल समिट चल रहा है, ठीक है। <coughs> इसको कहते हैं वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समिट। ये मोदी जी जब प्रधान मोदी जी जब मुख्यमंत्री थे ना गुजरात के 2002-3 से, वहाँ तब से स्टार्ट है, हर साल होता है। अब ये कब से कब तक हुआ है? अब ये 10 से लेके 12 तारीख तक हुआ है, 10 से 12 जनवरी 2024 हुआ है। इसमें गौतम अडानी ने जो है ना, पता क्या किया, गौतम अडानी ने 2 लाख करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट की अनाउंसमेंट की है। 2 लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट करेंगे, किस में इन्वेस्ट करें, करेंगे? ये ग्रीन एनर्जी प्रोजेक्ट में करेंगे। ग्रीन एनर्जी प्रोजेक्ट का मतलब क्या है, ये बनाएंगे ऐसी बिजली जिससे जो है ना, जिसको रिन्यूएबल एनर्जी कहोगे आप लोग। 25 स्क्वायर किलोमीटर एरिया के अंदर सोलर पैनल और विंड एनर्जी के प्लांट सेटअप करेंगे, जिससे 30 गीगावाट बिजली जो है ना बनाएंगे। ये सालाना लगभग जो है ना 30 गीगावाट बिजली का एक्चुअली जो है ना ये एमिशन होगा। 1 लाख युवाओं को जॉब देंगे। गुजरात के कच्छ ऑफ रण के अंदर जो है ना ये काम करने वाले हैं ये। तो अपने आप में बहुत बड़ा एक बिजनेस प्रपोजल है। और जो ये विंड एनर्जी, सोलर एनर्जी के अंदर जो फोटो सेल वगैरह लगेंगे ना, वो भी भारत के ही बने होंगे, ऐसे नहीं कि बाहर से कहीं लेके आएंगे। तो वो एक जरूरी चीज़ है जो याद रखना है आपको। तो गुजरात की राजधानी है गांधीनगर ये। <coughs> अगला एक छोटा सा सवाल है, वन लाइनर सवाल है, बहुत इजी है, जल्दी कर पाओगे। Which of the following agency launched operation Chakra two? Cyber fraud से बचने के लिए ऑपरेशन चक्रा टू जो है ना लॉन्च किया है अभी हाल ही में। टी शर्ट से भी पता लग रहा होगा, सीबीआई के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। ऑपरेशन चक्रा टू साइबर क्राइम पर नकेल कसने के लिए सीबीआई ने चलाया ऑपरेशन चक्र। ग्यारह राज्यों में छिहत्तर जगहों पर जो है ना छापेमारी की है इसे। और ये भारत के कौन कौन से राज्यों के अंदर चलाया गया? सीबीआई ने यूपी में चलाया, एमपी में चलाया, कर्नाटक में, केरल में, तमिलनाडु में, हरियाणा में, पंजाब में, बिहार में, दिल्ली में, हिमाचल में, वेस्ट बंगाल में, ऐसी ऐसी जगहों पे साइबर फ्रॉड से बचने के लिए। अगर आपके साथ में कभी भी कोई साइबर फ्रॉड होता है तो आप सिंपली क्या करिएगा, आप ऑफिशियली वेबसाइट पे जाइएगा, cyber security web dot com पे जाइएगा और वहाँ पे आप अपनी कंप्लेन जो है ना पोस्ट कर सकते हैं। मेरे साथ में आ, मेरी इंस्टाग्राम आईडी के क्लोन बहुत बनते हैं, मतलब कई बार बन गए, तो मैंने अभी रिसेंट एक कंप्लेन जो है ना वहाँ पे रजिस्टर करी है।
तो मतलब ये एक सिंपल सी चीज़ है, ठीक है ना। आप, आपके साथ में अगर कहीं कुछ ऐसे साइबर फ्रॉड हो जाता है, I mean आपकी आईडी के साथ होता है, आपके अकाउंट के साथ होता है, तो आपके पास में एक मेथड होना चाहिए। अभी क्या है कि आप पुलिस स्टेशन जा सकते हो, बट इससे अच्छा भी एक बहुत सिंपल और यूजेबल तरीका आप वेबसाइट के थ्रू एक्सेस करके अपनी कंप्लेन जो है ना रजिस्टर कर सकते हो एक्चुअली, ठीक है। अच्छा, सीबीआई का क्वेश्चन बन सकता है पेपर में, सीबीआई का फुल फॉर्म आ सकता है, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन है, ये सीबीआई का फुल फॉर्म है। सीबीआई कब बना था? 1 अप्रैल 1963 को जो है ना सीबीआई बना था। सीबीआई का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में है। सीबीआई जो है ना, इसके जो एजेंसी एग्जीक्यूटिव है वो प्रवीण सूद है, प्रवीण सूद है इसके एजेंसी एग्जीक्यूटिव है, ध्यान रखिएगा आप लोग, ठीक है ना। एजेंसी एग्जीक्यूटिव प्रवीण सूद है इसके, ये याद रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आता हूं। तो क्या है कि which space startup recently unveiled the Vikram one rocket schedule for a launch in early 2024। ये बात मैंने अभी बताई तुम्हें, भारत की पहली ऐसी, देखो एक्सप्लेनेशन का यही फायदा होता है, डिटेल से पढ़ लो कोई सवाल छूटेगा ही नहीं, पक्की बात है आपके लिए। तो भारत की ऐसी कौन सी कंपनी है जिसने अभी recently Vikram one S rocket launcher तैयार किया है? मैंने अभी बताया हैदराबाद की प्राइवेट कंपनी है, हैदराबाद की प्राइवेट कंपनी है, भारत की स्पेस कंपनी है, प्राइवेट कंपनी है। और space space company private company का नाम क्या है? स्काई रूट एरोस्पेस है। I mean बोले तो ऑप्शन नंबर ए जो है ना इस सवाल का ठीक रहेगा, स्काई रूट एरोस्पेस है, याद रख लेना, वेरी इंपॉर्टेंट है, सिंपल है, कोई दिक्कत वाली बात इस पर है भी नहीं। चलिए सर आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, क्या बात है, बहुत अच्छा सवाल है, one of the most important and most easiest question for you. In how many language will the portal of online reading of the preamble of the constitution be available? संविधान और संविधान की जो प्रस्तावना वो बहुत अच्छी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और प्रस्तावना का मतलब क्या होता है भाई, आप बुक्स पढ़ते हो, आप नॉवल पढ़ते हो, तो आप लोगों ने कभी नोटिस किया होगा कि आप ना उसका एपिटफ पढ़ लिया करते हो, ठीक है ना। नॉवल पढ़ने के अगर आप आदी हो तो आप लोगों को उसका <coughs> सारांश पढ़ना शायद आता होगा। जैसे कोई भी कोई भी नॉवल है, आ, कभी आप खरीद लेते हो तो जैसे मैं क्या करता हूँ, जैसे उसके पीछे क्या होता है कि एक उसका एपिटफ होता है, उसका उसका सारांश होता है जो चंद लाइनों का होता है और लिटिल मतलब मोर और लेस एक पेज का होता है। वो पढ़ने से ये समझ में आ जाता है कि इसके अंदर स्टोरी किस टाइप की होगी, है ना। ऐसा ही समझिएगा, हमारे पूरे संविधान को समझने के लिए उसकी प्रस्तावना है, उसका प्रियम्बल है कह सकते हो आप लोग। तो उस प्रियम्बल को हर कोई पढ़े, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को हर कोई पढ़े, एक्चुअली प्रियम्बल प्रियम्बल को नहीं, पूरे कॉन्स्टिट्यूशन को हर कोई पढ़े। अब इसके लिए online reading the preamble to the constitution, preamble भी कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ने के लिए एक अभी उसको ना कितनी लैंग्वेज में अवेलेबल करवाया है। और ये वाला क्वेश्चन बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग है, उसका रीजन बताऊं क्या है। यहाँ ऑप्शन है 22 है, यहाँ ऑप्शन 23 है, ऑप्शन 10 8 में चलो कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। क्यों? क्योंकि जब तुम पढ़ते हो <coughs> <coughs> भारत का जब तुम पढ़ा करते हो, संविधान पढ़ते हो, तो संविधान की आठवीं अनुसूची यानी कि संविधान का एट्थ स्केड्यूल जो है ना, उसमें टोटल 22 भाषा दी गई है। संविधान के आठवें, आठवीं अनुसूची के अंदर 22 भाषा दी गई है, तो तुम भाग के ये जवाब देने की कोशिश करोगे that is 22। But एक बात हमेशा याद रखना कि संविधान की आठवीं अनुसूची में कौन सी भाषा शामिल नहीं है। Do you remember, याद आया आपको? संविधान की कौन सी, संविधान की इन आठवीं अनुसूची में 22 भाषाओं में कौन सी भाषा नहीं है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट लैंग्वेज है, that is English. English नहीं है। और अब जो इस सवाल का आंसर है ना, वो है 22 प्लस में एक इंग्लिश, यानी कि टोटल 23 लैंग्वेज में ये वाला अवेलेबल करवाया गया है। In how many languages will be the portal for online reading of a preamble of to the constitution be available. जो प्रियम्बल ऑफ the constitution है, संविधान की प्रस्तावना को पढ़ने के लिए ऑनलाइन एक पोर्टल यानी कि एक वेबसाइट आई है, उसको कितनी भाषा में आप पढ़ सकोगे, उसको आप 23 भाषाओं में पढ़ सकोगे। उसको कितनी भाषा में पढ़ पाओगे आप लोग? उनको आप 23 भाषा में पढ़ पाओगे। 22 आधिकारिक भाषा है, उनको पढ़ पाओगे। 22 आधिकारिक भाषा और अंग्रेजी में पढ़ने के लिए सुविधा देता है ये। मतलब 22 प्लस में टोटल 23 भाषाओं में आप लोग इनको पढ़ पाओगे। एक पोर्टल है जिसका नाम क्या है आपका, मैं इसको पीआईबी पे लेके चलता हूं आपको, ठीक है ना। ये ministry of the parliamentary affairs का ऑफिशियली जो है ना नोटिफिकेशन है। <clears throat> तो क्या है, हमारा संविधान दिवस था। अभी संविधान दिवस कब मनाते हैं, सबको ये याद रहना चाहिए। संविधान दिवस मनाया जाता है 26 नवंबर को, कॉन्स्टिट्यूशन डे 26 नवंबर को। 26 नवंबर 2023 को हम लोगों ने कौन सा संविधान दिवस मनाया, सेवेंटी थर्ड नंबर मनाया, ध्यान रखना। <clears throat> मतलब तिहत्तरवां संविधान दिवस मनाया हम लोगों ने। तो ministry of the parliamentary affair invite to all the participate in the constitution quiz and online reading of the preamble. दो वेब पोर्टल लॉन्च किए हैं इन्होंने। <clears throat> पहला वेब पोर्टल क्या है, पहला वेब पोर्टल इनका है are operational to ensure maximum जन भागीदारी। पहला इनका जो है ना, आप मतलब ये दो पोर्टल इसलिए लॉन्च किए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग जो है इसमें अपनी भागीदारी दिखाए। पहला पोर्टल का नाम है online reading of the preamble to the constitution in 22 official language and English. Online reading the preamble, preamble को ऑनलाइन पढ़ सकोगे कॉन्स्टिट्यूशन का 22 भाषा एंड इंग्लिश के अंदर। पोर्टल का नाम है ये H T T P S hyper text transfer protocol S for secure होता है और readable dot N I C dot in पे ऐसे पढ़ सकते हो आप लोग। ये इंडिया का डोमेन हो गया आपका। दूसरा पोर्टल है online quiz on Bharat, Bharat लोकतंत्र की जननी, ठीक है ना। एक क्विज है भारत लोकतंत्र की जननी, जिसमें आप इस, आ, पोर्ट, इसको कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ के उसमें क्विज है और क्विज के अंदर जो आप, आप अच्छा करते हो, अच्छे आप जवाब देते हो, तो एनीबॉडी can participate, उसमें कोई भी हिस्सा ले सकता है एनीवेयर, कहीं से भी, एंड गेट सर्टिफिकेट, उसको फिर सर्टिफिकेट भी मिलेगा इसके लिए। तो ये एक अच्छा पॉइंट है जो भारत का parliamentary ministry of parliamentary affairs ने जो इसको लॉन्च किया है। दूसरा पोर्टल है ये वाला, जिसके ऊपर क्विज में हिस्सा लेके सर्टिफिकेट कर ले सकते हो आप लोग।
समझ में आ गया आप लोगों को? अच्छे से समझ में आ गया होगा I guess, पक्की बात है। <clears throat> चलो आगे बढ़ता हूँ मैं। Recently the term Kavach was in news, what is, what is it about? अभी हाल ही के दिनों में कवच नाम की एक आपकी टर्म है ना, कवच जो है ना ये न्यूज में रहा था, और कवच न्यूज में तो रहा था पर कवच है क्या एक्चुअली? बहुत अच्छा सवाल है, यकीनन पेपर में बनने वाले सवालों में से एक सवाल है ये वाला। और इसका ठीक आंसर क्या है? ऑटोमेटिक ट्रेन प्रोटेक्शन सिस्टम इसका ठीक आंसर है। थोड़ा ध्यान से समझिएगा इसका मतलब क्या है। देखो होता क्या है, अक्सर ये एक, एक जगह एक पटरी है, मान लेते हैं पटरी है, ठीक है ना, और इसके ऊपर जो है ना, इस पटरी के ऊपर ये एक पटरी है, और इस पटरी के ऊपर जो है ना आपकी वो आ रही है ट्रेन आ रही है, ठीक है ना, इस पटरी के ऊपर आ रही है ट्रेन, इस पे एक ट्रेन आ रही है आपकी, और इधर से एक सामने ट्रेन, सामने एक पटरी पे ट्रेन कैसे आ सकती है सर? सिग्नल नहीं देखते हैं ना, तूने सिग्नल देखा, नहीं सिग्नल देखा, एक्सीडेंट हो, रब्बा रब्बा, एक्सीडेंट हो जाता है <clears throat> ना उसने सिग्नल देखा ना मैंने देखा। मतलब सर इस बात का क्या मतलब इस बात का ये ना, पता ट्रेन बहुत लंबे, ट्रेन का सफ़र बड़ा हेक्टिक सा होता है। मेरे बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो एएलपी लगे हुए हैं, दो तीन स्टूडेंट तो ऐसे हैं जिनसे मेरी पर्सनली मतलब बहुत अच्छे से बात होती है, ठीक है। और जो अभी ट्रेन में मतलब ट्रेन ड्राइवर को एएलपी कह लो आप लोग, असिस्टेंट लोको पायलट कहते हैं इनको हम लोग एएलपी। हालांकि इनको रेस्ट हाउस बहुत अच्छे दिए जाते हैं, ठीक है, इनके रेस्ट हाउस में मैं गया हुआ हूँ तो मतलब बहुत अच्छा इनको रहने के लिए दिया जाता है अनडाउटली, लेकिन इनका स्केड्यूल बड़ा हेक्टिक होता है। सैलरी भी अच्छी खासी होती है इनकी, लाख रुपए से ऊपर डेढ़ लाख के आसपास चली जाती है। लेकिन इनका स्केड्यूल बहुत बहुत ही हेक्टिक होता है, क्योंकि ज़िंदगी मालगाड़ी से स्टार्ट होती है और कर कुरा के इनको फाइनली मिलती है मालगाड़ी के बाद में <coughs> कोई एक नॉर्मल पैसेंजर ट्रेन, फिर इनको मिलती है ऊपर वाली ट्रेन, <coughs> सुपरफास्ट ट्रेन। मतलब बहुत बूढ़े होने, रिटायर्ड होने को होते हैं ना, तब जाके इनको किसी ट्रेन में पैसेंजर सुपरफास्ट ट्रेन के अंदर बिठाया जाता है। अब क्या होता है कि हो सकता है कहीं चूक हो जाए, नींद लग जाए या कुछ भी ऐसी प्रॉब्लम हो जाए, टेक्निकल इशू आ जाए, तो एक ही ट्रैक पे दो ट्रेन आ जाती है ना पटरियों, एक ही ट्रैक पे दो ट्रेन आ जाती है, तो अक्सर आप लोगों ने ऐसे बड़े-बड़े हादसे होते देखा होगा। थोड़े समय पहले उड़ीसा के अंदर बहुत भयानक हादसा हुआ था, ये भी पेपर में बन सकता है कहीं ना कहीं सवाल, इसके बारे में पढ़ेंगे। अक्सर ऐसे बड़े-बड़े हादसे होते हैं, ट्रेन आपस में टकरा जाती है और तहस-नहस हो जाता है, हज़ारों की संख्या में लोग घायल हो जाते हैं, सैकड़ों की संख्या में लोग मारे भी जाते हैं, और ये भी कोई झुठला नहीं सकता कि हज़ारों भी लोग मारे जा सकते हैं, not a big deal, ठीक है ना। अक्सर ऐसा होता है आपका कि ये ऐसे बड़े-बड़े हादसे हो ही जाते हैं। अब सर ऐसे बड़े-बड़े हादसे हो सकते हैं, तो इसको रोका कैसे जाए? इनको रोकने के लिए एक इलाज है, that is Kavach project. अब कवच प्रोजेक्ट क्या है सर? कवच प्रोजेक्ट का मतलब ये है कि आप जो है ना एक ही ट्रेन, एक ही पटरी के ऊपर अगर दो ट्रेन आ रही है आमने सामने, तो इनको आपस में आप लोग जो है ना, ये कवच रोकने का काम करेगा। अब रोकने का एक्चुअली कैसे काम करेगा ये? रोकने का काम करेगा ये actually R F I D technique के थ्रू काम करेगा। रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन, फास्टैग आपका गाड़ी का उसी पे काम करता है, ध्यान रखना। R F I D radio frequency identification पे, जैसे आपकी गाड़ी जाती है फास्टैग से गेट टक ओपन हो जाता है। क्यों ओपन होता है? R F I D radio frequency identification है। एक रेडियो एंटीना लगा होगा आपकी गाड़ी के ऊपर, ठीक है ना, आपकी गाड़ी चल रही है, जीपीएस एंटीना भी लगा होगा आपका, ठीक है ना, इधर से भी गाड़ी आ रही है। जैसे एक ही ट्रैक के ऊपर दो ट्रेन आ जाती है तो इस आरएफआईडी टेक्निक और जीपीएस सिग्नल को ट्रैक करके दोनों ट्रेन जब एक किलोमीटर एक दूसरे के सामने आती है और कुछ और कम डिस्टेंस होते, अपने आप ऑटोमेटिक ब्रेक लग जाएंगे, ट्रेन अपने आप ही रुक जाएगी, आगे बढ़ेगी नहीं। सर ऐसा पॉसिबल है कोई? हाँ, रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव हैदराबाद के अंदर जो है ना, तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में इसका ट्रायल लिया, ये सक्सेसफुल हुआ, हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल हुआ। ये मतलब क्या है, एक्यूरेसी हंड्रेड परसेंट, जहां चाहिए था वहीं रुकी थी एग्जैक्ट। अरे वाह सर, ये तो बहुत बढ़िया प्रोजेक्ट है, एक काम करो तो पूरे भारत में लागू करो। नहीं, इतना जल्दी नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता सर? इनिशियली जो बजट आया था हमारा, और मैं अगर ठीक हूँ तो ये बजट था 2022 का, 2022-23 का बजट था। एक फरवरी को बजट आता है हर साल हमारा, अब आगे आएगा एक फरवरी को फिर से। तो एक फरवरी 2022-23 का जो बजट था ना, उस बजट के अंदर क्या अनाउंसमेंट था? उस बजट के अंदर ये अनाउंसमेंट था एक्चुअली कि हमारे भारत के अंदर 2000 किलोमीटर रेल नेटवर्क को रेलवे कवच प्रोजेक्ट के अंदर डाला जाएगा। सर 2000 किलोमीटर तो बहुत थोड़ा है, पूरे भारत का रेलवे ट्रैक ऐसा हो जाना चाहिए ताकि ऐसे बड़े बड़े हादसे ना हो। हाँ तुम्हारी बात तो ठीक है, पर इसमें एक किलोमीटर बनाने के लिए, एक किलोमीटर ये रेलवे ट्रैक बनाने के लिए 50 लाख रुपया लगता है। हम्म, कॉस्ट ही एक मेन फैक्टर है सर। मतलब हाँ, तो सर बहुत पैसा नहीं है, दुनिया में कोई देशों के पास टेक्नोलॉजी होगी, वो इसमें हो सकता है कि कुछ आ, मतलब थोड़ा कम पैसा खर्च कर दें, ऐसा। हाँ बात तो तुम्हारी ठीक है, बट दुनिया के अंदर जो है ना, जो जापान नाम का देश है ना, उसमें वो एक किलोमीटर पे दो करोड़ रुपए खर्च करता है। तो दुनिया में सबसे सस्ता हम ही बना रहे हैं, ठीक है। तो ठीक है, ये तो अच्छी बात है। फिर धीरे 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 होगा पूरे भारत में। तो ये कवच एक्चुअली ये ऑटोमेटिक ब्रेकिंग सिस्टम है। रेडियो टावर्स होते हैं और रेडियो टावर से ultra high frequency radio communication होती है, जीपीएस कम्युनिकेशन करते हैं। दो ट्रेन आती है आपस में एक दूसरे पे सामने आते ही दोनों के ब्रेक लग जाएंगे। उड़ीसा के अंदर हादसा हुआ था, कैसे हो गया था, न्यूज में है, वेरी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं ऐसे हादसों के सवाल भी। ओडिशा ट्रेन एक्सीडेंट जो है ना, ये बेसिकली क्या है, एक ही पटरी पर मालगाड़ी आ रही थी, कोरोमंडल एक्सप्रेस पटरी, ट्रेन का नाम बड़ा इंपॉर्टेंट है, पटरी से उतरकर मालगाड़ी से टकरा गई, जिसके बाद घटनास्थल पर अफरा तफरी मची थी वहां पे, ठीक है ना। कोरोमंडल एक्सप्रेस है, ध्यान रखिएगा आप लोग।
<coughs> जो ऑटोमेटिक सिग्नल सिस्टम है, भारतीय रेलवे ट्रेन जो है ना, ये लेके आ रही है, ये चेतावनी प्रणाली है। इसे ट्रेन टक्कर बचाव प्रणाली के रूप से कह रहे हो आप लोग, एक जगह से आने से पहले अपने आप जो है ना ब्रेक उनके लगेंगे। एक एंटी कॉलिजन डिवाइस लगा होता है इनमें, एंटी कॉलिजन मतलब टकराए ना, कॉलाइड ना हो आपस में। Fire and smoke detection system आजकल ट्रेन में लग रहा है। ट्रेन के अंदर आग लग जाए तो अपने आप डिटेक्ट हो जाए, फायर है या स्मोक है, ताकि कोई ये बीड़ी वगैरह ना पड़े। सिगरेट बीड़ी का भी एक बड़ा ही चक्कर रहता है ट्रेन वगैरह में। सीसीटीवी सर्विलेंस है सिक्योरिटी के लिए, maintenance and track track inspection वगैरह ये सब कुछ ट्रेन में आ रहे हैं आजकल, ठीक। चलिए अगला सवाल हम लोग लेके चलते हैं, तो कौन सा रहेगा हमारे पास में कि which state hosted the 2023 Khelo India university games. तो अब ये अगला सवाल क्या कहता है हमारे पास में, टोटल टेन क्वेश्चन कर लेते हैं हम लोग। वैसे तो मैंने दस नहीं, पता नहीं कितने ही क्वेश्चन करवा दिए दस के अंदर, बहुत सारे छोटे छोटे। मेरे सेशंस में बस एक छोटी सी ये प्रॉब्लम हो सकती है कि नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है ना वो दिखते ऐसे कम है, लेकिन उनके अंदर डिटेल्स होती है, तो I guess तुम लोग इन चीज़ों को समझ रहे होंगे, ठीक है ना। तो क्या है कि which state hosted the 2023 Khelo India university game. ध्यान रखना, एक तो होता है खेलो इंडिया यूथ गेम, एक है खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम, और इस बार से तो खेलो इंडिया पैरा गेम्स भी स्टार्ट हो गए हैं। तो तीनों ही बड़े इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए आपके लिए। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम का तीसरा इस बार सेशन था, तीसरा सेशन था, और वो इस बार कहाँ पे हुआ जी? इस बार हुआ था यूपी के अंदर हुआ था, उत्तर प्रदेश में हुआ था। उत्तर प्रदेश की कैपिटल लखनऊ के अंदर हुआ था, ध्यान रखिएगा। और इसके अंदर टॉप यूनिवर्सिटी कौन कौन सी रही? फर्स्ट पोजीशन पे इसके अंदर आई Punjab university, PB Punjab university पड़ती कहाँ पे? चंडीगढ़ के अंदर पड़ती है पंजाब यूनिवर्सिटी। बड़ा सुंदर सा कैंपस है, इसके अंदर जाना, इसकी लाइब्रेरी बहुत अच्छी है, मैं इसकी लाइब्रेरी में जा चुका हूँ ऑलरेडी। इसका कैफेटेरिया बहुत अच्छा है, खाने पीने लायक, मतलब काफ़ी अच्छी जगह है। एक अपने आप में एक यूथ सा एक महसूस होता है इस यूनिवर्सिटी में जब जाओगे, एक अलग ही आनंद की अनुभूति होती है, ठीक है ना। तो मतलब काफ़ी अच्छी है यूनिवर्सिटी, और, और स्टूडेंट्स का पढ़ने का खैर यहाँ पे अपने आप में एक सपना भी रहता ही है। इसके पास में टोटल जो है ना वो 26 गोल्ड आए थे, 17 जो है ना इसके अंदर ब्रॉन्ज आए थे, 26 जो है ना इसके अंदर सिल्वर आए थे, ब्रॉन्ज आए थे, और 69 जो है ना इसके अंदर टोटल मेडल आए थे। इस यूनिवर्सिटी के अंदर जो है ना <coughs> आ, आ, जो डिपार्टमेंट है, जैसे एक मास कम्युनिकेशन का डिपार्टमेंट है, ठीक है ना, और एक यहाँ डिपार्टमेंट है आपका, मुझे ध्यान नहीं आ रहा, लैंग्वेज से रिलेटेड है, ठीक है ना, मुझे लैंग्वेज याद नहीं आ रही फिलहाल के लिए वो, ठीक है ना। मतलब वो काफ़ी अच्छे खासे जाने जाते हैं वो डिपार्टमेंट, कहना मैं ये चाह रहा था। तो काफ़ी अच्छी यूनिवर्सिटी है, पंजाब यूनिवर्सिटी है। इवन हरियाणा पंजाब का भी इसके ऊपर कन्फ्लिक्ट चल रहा है, विवाद सा चल रहा है कि पहले पंजाब यूनिवर्सिटी के अंडर आते थे, हरियाणा के कुछ कॉलेजेस आते थे। अब क्या है कि वो तो अंडर आते नहीं है, उस टाइम पे मुख्यमंत्री जी ने साइन कर दिए थे, कहते हम अलग अलग रहेंगे। अब हरियाणा के सीएम करंट में चाहते हैं कि हमारे भी कुछ कॉलेज पंजाब यूनिवर्सिटी के अंडर आए, क्योंकि वजह यह है कि यह चंडीगढ़ में है और चंडीगढ़ हरियाणा पंजाब की कॉमन कैपिटल है, ठीक है ना। और ये अपने आप में यूनिवर्सिटी बहुत अच्छी है, इस यूनिवर्सिटी के अंदर जाओगे बहुत बड़ा तो एक कैंपस है।
तुम कभी इसमें जाना तुम्हें एक महसूस होगा कि मैं इतना इसको इंपॉर्टेंट क्यों कह रहा हूँ, प्रैक्टिकल फील कर पाओगे इसको आप लोग। और गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी है अमृतसर पंजाब की है ये भी, ठीक है ना। अमृतसर भी अपने आप में बहुत अच्छी जगह है, स्वर्ण मंदिर है यहाँ पे, ठीक है ना। यहाँ नहीं गया हुआ, मेरी बड़ी जाने की इच्छा है यहाँ पे। एक जैन यूनिवर्सिटी है कर्नाटका में, एक है पंजाबी यूनिवर्सिटी पटियाला में, एक है गुरु काशी यूनिवर्सिटी, एक है कुरुक्षेत्रा यूनिवर्सिटी हरियाणा की, ठीक है। ये टोटल टॉप सिक्स है आपकी ये, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट होगी सारी आपकी। अच्छा सर, खेलो इंडिया यूथ गेम कहाँ हुए थे, ये भी सवाल आ सकता है। खेलो इंडिया यूथ गेम जो है ना आपके, वो 30 जनवरी से 11 फरवरी 2023 तक हुए थे। ये पांचवा इनका वर्जन था। मैं आपको ना ये बताता हूँ, देखो ध्यान से सुनना आप लोग इस बात को। खेलो इंडिया यूथ गेम से सवाल बन सकता है। पहली बार 2018 में इनको स्टार्ट किया गया था, 2018 में स्टार्ट किया गया था इनको। किसने स्टार्ट किया था? इनको स्टार्ट किया था राज्यवर्धन सिंह राठौर ने। राज्यवर्धन सिंह राठौर, राज्यवर्धन सिंह राठौर ये कौन थे सर? उस समय में भारत के खेल मंत्री थे। मुझे कमेंट में बताओ करंट में भारत के खेल मंत्री कौन है, ठीक है ना। करंट में भारत के स्पोर्ट्स मिनिस्टर कौन है? तो उस समय भारत के जो है ना ये खेल मंत्री थे अनुराग ठाकुर, याद रखना आप लोग वैसे। अच्छा ठीक है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन बताऊं क्यों है, क्योंकि इन्होंने साल 2004 के अंदर ना एथेंस के अंदर, साल 2004 एथेंस के अंदर जो है ना वो सिल्वर मेडल जीता था शूटिंग के अंदर, ठीक है ना। एथेंस ओलंपिक में सिल्वर मेडल जीता था। ओलंपिक में पार्टिसिपेट करना ही मैं बहुत बड़ी बात मानता हूं, मेडल जीत लिया तो मैं मान रहा हूं बहुत ही बड़ी बात होगी। इन्होंने स्टार्ट किया था 2018 में खेलो इंडिया स्कूल गेम, उस टाइम पे नाम था इनका, ठीक है ना। उनका नाम क्या था? Khelo India, Khelo India school game, Khelo India school game था इनका नाम, ठीक है ना, स्कूल गेम्स था इनका नाम। 2019 के अंदर जो है ना इनका नाम कर दिया गया क्या, 2019 में इनका नाम हो गया आपका क्या, खेलो इंडिया यूथ गेम हो गया। खेलो इंडिया यूथ गेम 2019 में इनका नाम हो गया। अच्छा <coughs> 2018 में ये पहली बार कहाँ पे हुए थे? 2018 में पहली बार ये हुए थे दिल्ली के अंदर हुए थे। 2019 में ये दूसरी बार कहाँ हुए थे? 2019 में हुए थे ये आपके इसमें पुणे में हुए थे। पुणे कहाँ पड़ता है सर? पुणे पड़ता है महाराष्ट्र के अंदर। 2020 में कहाँ हुए सर? 2020 के अंदर हुए गुवाहाटी के अंदर। गुवाहाटी ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे पड़ता है, ध्यान रखना। और गुवाहाटी वैसे असम के अंदर है। भारत का ये पूर्वी भारत भी घूमना है। कोविड के बाद घर से निकलना ही नहीं हुआ। कोविड के बाद में ज़िंदगी यूँ समझो जम सी गई है, ठप सी गई है बहुत सारी चीज़ों की वजह से, मतलब एकदम ज़िंदगी में समझ नहीं आ रहा। कोविड से पहले की लाइफ बहुत ठीक ठाक थी। मुझे लगता है सबकी लाइफ में भी कोविड की लाइफ, कोविड से पहले की लाइफ बहुत अमेजिंग लाइफ थी। कोविड के बाद की लाइफ ठप सी हो गई है। भारत एक्सप्लोर करने का मेरा बड़ा मन है, भारत के कोना कोना घूमने का बड़ा दिल है।
और खैर चलो देखो कब राधे रानी की कृपा होती है, कब होगा। <clears throat> उसके बाद में 2021 जो है ना आपका, उसके अंदर क्या है, 2021 के अंदर हुआ, 2021 में कहीं हुआ ही नहीं, 2021 में जो है ना कोविड आ गया, ठीक है ना, ये मैं उसी की बात कर रहा था एक्चुअली, ठीक है ना, कोविड नाइन्टीन आ गया, इसने भी गेम को भी ठप कर दिया, लाइफ को तो ठप किया ही किया है, गेम को भी ठप कर दिया। 2022 में हुआ फिर, अब ध्यान रखना 2022 में हुआ, पर वो 21 नाम इनका 21 ही है, और ये कहाँ पे हुआ, ये हुआ पंचकुला के अंदर हुआ, पंचकुला, पंचकुला मतलब ये हरियाणा के अंदर हुआ, ठीक है ना, पंचकुला हरियाणा में। फिर 2023 का जो है ना, अभी बताया मैंने कहाँ पे हुआ, एमपी के अंदर हुआ आपका, एमपी कहाँ पे, एमपी में भोपाल में हुआ, ठीक है ना, भोपाल में राजधानी है इसकी। और 2024 में कहाँ होने वाला है, 2024 में होने वाला है तमिल के अंदर होने वाला है, तमिलनाडु, चेन्नई के अंदर, ठीक है ना, तमिलनाडु के अंदर। हालांकि और भी बहुत सारे शहर है, पर मेन मेन शहर है वो जरूरी है जानना, ठीक है। तो चलिए सर, ये आपको पता रहना चाहिए। वैसे मैं बताना चाहूँ, वर्बली बताता हूँ, पहली बार में टॉप आया था हरियाणा, दूसरी बार में टॉप आया था महाराष्ट्र, सेकंड पे हरियाणा रहा था और थर्ड पे दिल्ली रहा था, इसमें भी थर्ड पे दिल्ली रहा था, इसमें भी टॉप आया था महाराष्ट्र, सेकंड पे हरियाणा था, थर्ड पे दिल्ली था। कोविड वाले के बाद इसमें हरियाणा टॉप आ गया, सेकंड पे महाराष्ट्र था, तीन पे कर्नाटका आ गया था, चार नंबर इस पे एमपी टॉप आया था, सेकंड हरियाणा रहा था। इस बार देखो क्या रहता है, ठीक है। चलो सर, तो ये लिस्ट हुई Khelo India youth game. Khelo India youth game का इस बार का एडिशन जो है ना, छठा एडिशन है, ध्यान रखना कहाँ हो रहा है, तमिलनाडु में हो रहा है। अच्छा कब से कब हो रहा है ये भी जरूरी है तुम्हें, 19 जनवरी से 31 जनवरी 2024 हो रहा है, ये इंपॉर्टेंट सवाल है, अपकमिंग सवाल है, ध्यान रखना। और इसमें स्कॉलरशिप 5 लाख रुपए तक ये 17 से 21 का एज का बच्चा इसमें हिस्सा ले सकता है। Sports authority of India SAI जो है ना इसको करवाती है, वगैरह वगैरह बातें आती है इसके अंदर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं, तो कौन सा रहेगा, which country held G twenty presidency before India in twenty twenty three. G twenty presidency के बारे में है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा, <coughs> भारत से पहले, भारत से पहले किस देश के पास में जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी थी? तो भारत से पहले थी भैया इंडोनेशिया के पास में जो है G twenty, G twenty presidency थी, ध्यान रखना आप लोग, इंडोनेशिया के पास में थी ये, ध्यान रखिएगा आप लोग। जो हमारे पास में, मैं इंडोनेशिया की बात कर लेता हूँ पहले तो, हम्म, हम्म, ऐसे देख लो आप लोग, यहाँ से समझ जाओगे जल्दी। जी ट्वेंटी के होस्ट कंट्री 2022 में कौन है? 2022 में इंडोनेशिया था, 2023 में कौन है? इंडिया। 18वें नंबर की हुई थी ये समिट। और अगला कौन सा हो रहा है? अगला ब्राजील है। ये दोनों ही सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है। भारत से पहले वाला कौन सा था? इंडोनेशिया। भारत के बाद वाला कौन सा? ब्राजील है। इस बार भारत में होके ये जी ट्वेंटी ना होके जी ट्वेंटी वन हो गया, क्योंकि इसमें अफ्रीकन यूनियन भी भारत की अध्यक्षता में ऐड हो गया है। जी ट्वेंटी ऑफिशियली कब बना था? इन द ईयर ऑफ 1999 को बना था। भारत कब मेंबर बना? सिंस 1999 से, 1999 से ही भारत जो है ना इसका हिस्सा है, ये ध्यान रख लीजिएगा आप लोग, ठीक है ना। और जी ट्वेंटी वन और ग्रुप ऑफ ट्वेंटी वन इन ये एक मेंबर है आपका, जिसके अंदर क्या है, 19 तो कंट्री इसके अंदर आते हैं, यूरोपियन यूनियन इसके अंदर आता है और अफ्रीकन यूनियन भी इसके अंदर अब शामिल हो चुका है आपका, ये याद रखना।
जी ट्वेंटी समिट 2022 का जो है ना वो सत्रहवां एडिशन था, बाली इंडोनेशिया में हुआ था, 15-16 नवंबर को हुआ था और उसका थीम क्या था? रिकवर टुगेदर रिकवर स्ट्रॉन्गर, ये इसका थीम था उस टाइम पे। इस बार इसमें 21वां मेंबर कौन सा बना? अफ्रीकन यूनियन बना। अफ्रीकन यूनियन की स्थापना कब हुई? 9 जुलाई 2022 दो को हुई थी। इसके मेंबर कंट्री कितने? 55 है। और हेडक्वार्टर इसका अदीस अबाबा इथोपिया के अंदर इसका जो है ना हेडक्वार्टर पड़ता है, ये ध्यान रख लीजिएगा आप लोग। अच्छा, जी ट्वेंटी के कौन कौन से देश है, ये सवाल भी पेपरों में आता है, हल्के में मत लेना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ये सवाल भी आता है पेपरों में कि जी ट्वेंटी के ऑफिशियल मेंबर कौन कौन से हैं आपके, पता रहनी चाहिए आपको कौन से मेंबर है। जर्मनी है, यूएसए है, रशिया है, यूके है, जापान है और इंडिया है। इसके अलावा सऊदी अरेबिया है, इंडोनेशिया, टर्की है। ये तुर्की नहीं है, अब तुर्की को तुर्की बोलते हैं, नाम बदल दिया इसका, हिंदी में तुर्की हो गया, इंग्लिश में टर्की हो गया, ध्यान रखना, पहले तुर्की था। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया है, अर्जेंटीना है, ब्राजील है, South Korea, South Africa, Canada है, फ्रांस है, चाइना है, इटली है, मैक्सिको है और यूरोपियन यूनियन और अफ्रीकन यूनियन है। सीधा रट्टा नहीं मारा जा सकता, एक बार आंखों के आगे से निकाल लो कि हाँ ये देश है, ऑप्शन में आए तो पता लगा लो कि हाँ ये वाले देश है आपके, ठीक है। चलिए इसके बाद में क्या कि इस बार दुनिया का सबसे बड़ा नटराज स्टैचू जो है ना वो आठ मेटल अष्ट धातु से बना हुआ भारत मंडपम, यानी कि जहां जी ट्वेंटी हुआ तो उसके आगे लगा था, सत्ताईस फीट की हाइट है, बीस टन जो है ना इसका टोटल टोटल वजन था आपका, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है। भारत के अंदर अठारहवां एडिशन था, नौ से दस सितंबर 2023 को नई दिल्ली में हुआ था। नरेंद्र मोदी जी ने जो है ना इसको चेयर किया था, ठीक है ना। और भारत एक दिसंबर 2022 से 30 नवंबर 2023 तक भारत के पास में इसकी जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी थी। हमारा लोगो क्या था? लोटस था। One earth one family one future, Vasudhaiva Kutumbakam, इस बार का हमारा ये थीम था आपका। छह इस बार एजेंडा थे important, green development, climate finance and life, accelerated inclusive and resilient growth, accelerating progress था, transforming digital and public transforming था, मल्टीलेटरल इंस्टीट्यूशन था एंड वुमेन लेड डेवलपमेंट था। ये टोटल छह एजेंडा थे इस बार के आपके। लोगो था जिसमें सेफ्रन, व्हाइट और ग्रीन हमारे वही कलर हो गए थे, वसुधैव कुटुंबकम, ये तो मैंने ऑलरेडी बता ही दिया आपको। एक जी सेवन है, इसमें ये देश आते हैं, China, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom और United State of America. G eight में रशिया आता है, जी ट्वेंटी में ये सारे देश और आ गए आपके। इस तरीके से इनका पूरा मैप भी आता है आपका, ठीक है। अच्छा, मोहम्मद नरगिस मोहम्मदी जो है ना उनको इस बार मिला था नोबेल प्राइज। कौन से देश की रहने वाली है, ये क्वेश्चन मैंने आपके होमवर्क के लिए छोड़ दिया है, ठीक है ना। तो इसको आप लोग जो है ना इतना ही कर लीजिएगा आज, ठीक है ना। इसका ये क्वेश्चन आप लोग जो है ना मुझे बताइएगा, कहाँ पे बताएंगे आप लोग मुझे, आप मुझे बताएंगे होमवर्क के रूप में बताएंगे इस क्वेश्चन, ठीक है। तो ये आपका होमवर्क के रूप में है ये वाला क्वेश्चन। और के साथ साथ दोस्तों जो है ना, अगर आप लोग मेरा टेलीग्राम चैनल जो है ना वो ज्वाइन करना चाहते हैं तो क्या है, Sunil Sir Testbook का ज्वाइन कर लेना। टेस्टबुक सुपर कोचिंग पे कोई भी बैच लेना चाहते हैं तो कूपन कोड सुनील बी लगा लेना। सेशन कैसा लगा बताइए ज़रूर, फीडबैक जरूर दीजिएगा, मैंने बहुत दिल से पढ़ाया है, तुम फीडबैक जरूर देना। Thank you so much सभी को, राधे राधे। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you, thank you so much.